डॉक्टर साहब, ये कोरोना के वक्त में lockdown के टाइम पे घर से बाहर नहीं निकल पाए, मना था, क्या करते, एक्सरसाइज सारी बंद हो गई, चलना फिरना बिल्कुल बंद, घर के बाहर निकलना बंद। सडनली मैंने देखा मेरे पैरों में सूजन आनी शुरू हो गई, क्योंकि हम बैठे रहते हैं सारे दिन, बैठे रह के और चलना फिरना ना होने के कारण पैरों में सूजन आनी शुरू हो गई। और जब सूजन आई तो उसके साथ साथ मैंने देखा कि मेरी नीली नीली नसें सांप की तरह से वो पैरों में दिखने लग गई, बढ़ती जा रही हैं। ज्यादा देर खड़े रहने से, ज्यादा देर पैर नीचे लटका के बैठने से या खड़े रह के काम करने से ये नसें और ज्यादा फूल जाती हैं, ये और ज्यादा बड़ी हो जाती हैं। तकलीफ कुछ नहीं है, तकलीफ कुछ नहीं है, लेकिन ये नसें बड़ी होती जा रही हैं। और सडनली मेरे को ध्यान आया कि मेरी मदर को भी थी, बहुत बड़ी बड़ी नसें थी। और एक दिन सडनली, वो मैं भूल नहीं सकता, एक दिन सडनली एक नस उसमें से फट गई। फटी तो इतना ब्लड निकला, इतना खून निकला कि सारे पैर में, सारे फर्श में खूनम खान हो गया। ये क्या हुआ और ये अब मुझे क्यों हो रहा है और ये कोरोना के टाइम में क्यों हो रहा है? एक्चुअली ये तकलीफ वैरिकोज वेन्स बोलते हैं इसको। वैरिकोज वेन्स यानी नसों का फूल जाना, नसों का एक, एक, एक स्वेलिंग हो जाना, और वो नसें इतनी बड़ी हो जाती हैं कि उनमें इतना प्रेशर पड़ता है कि वो नसें कभी भी फट सकती हैं और ब्लीडिंग हो सकती है। ये यूजुअली फैमिली में चलती है, आपके फादर, मदर, ब्रदर, सिस्टर, कहीं ना कहीं माम, नाना नानी, दादा दादी, कहीं ना कहीं से ये आपकी फैमिली में चल रहा है और आपको है और आपके बच्चों को भी हो सकता है। तो इसका खास ख्याल रहे कि आप अपने आप को पूरा एक्टिव रखें, अपने पैरों को चला के रखें, जितना ज़्यादा वॉक कर सकते हैं उतना वॉक करने की कोशिश करें। एक स्पेशल किस्म के मेडिकल कंप्रेशन स्टॉकिंग्स आते हैं जो टाइट स्टॉकिंग्स होते हैं, जिनको पहन के ही आपको चलना है। उनको पहन के घर में बैठ के या ऑफिस में बैठ के बैठे रहने से स्टॉकिंग्स पहनने का कोई फायदा नहीं है, उससे स्वेलिंग बढ़ेगी नहीं, लेकिन ठीक कुछ नहीं होगा। ठीक करने के लिए आपको स्टॉकिंग्स पहन के कम से कम एक घंटा रोजाना घर के बाहर घूमना बहुत जरूरी है। अगर आप घूमेंगे स्टॉकिंग्स पहन के तब हो सकता है कि ये वैरिकोज वेन्स जो है आपको कुछ हद तक इससे कुछ कम कम हो जाए। अगर वैरिकोज वेन्स हो जाती हैं, इसके लिए आपको अपने डॉक्टर से मिलके एक डॉपलर टेस्ट करवाना पड़ता है, जो पेट का अल्ट्रासाउंड होता है। वैसे ही एक पैर की नसों का अल्ट्रासाउंड स्कैन होता है जिसको एक डॉपलर टेस्ट बोलते हैं, उससे पता लग सकता है कि आपके पैरों में नसों में कितनी प्रॉब्लम है और कोई परमानेंट ट्रीटमेंट कराने के लिए कोई लेज़र ट्रीटमेंट या कोई रेडियो फ्रीक्वेंसी ट्रीटमेंट या कोई ग्लू ट्रीटमेंट कुछ कराने की ज़रूरत है कि नहीं। तो ये कोई बहुत बड़ी भारी बीमारी नहीं है। इसके लिए सिर्फ ध्यान रखिए कि आपके अगर ऐसी नसें हैं तो इमीडिएटली अपने जो स्पेशलिस्ट हैं, जो वैस्कुलर सर्जन स्पेशलिस्ट हैं, उनसे जाके मिलें और इसको चेक करा के देखें, ताकि ये नस फटने का या नस की जगह ज़ख्म होने का या नसों में क्लॉटिंग होने का खतरा ना हो। तो ध्यान रखें, वॉक करते रहें, स्टॉकिंग्स पहनते रहें और अपने स्पेशलिस्ट से ज़रूर मिलें। अगर ये नीली नीली नसें आपके पैरों में फूल रही हैं, बड़ी हो रही हैं और ज़्यादा देर खड़े रहने, पैर नीचे लटका के बैठे रहने या काम करने से बढ़ रही हैं और शाम तक पैरों में सूजन या दर्द या भारीपन हो रहा है तो ज़रूर अपने डॉक्टर से मिलें। सो ध्यान रहे, अपने आप को सेफ रखें।